नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Govt Exams Prep के तहत आपका स्वागत है। आज की तारीख है 1 जनवरी 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं The Hindu अखबार में आए हुए कुछ प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पे, जिसके तहत प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों की भी हम चर्चा करेंगे। चर्चा को प्रारंभ करने से पूर्व BYJUs की तरफ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। होपफुली ये जो आने वाला नया दशक और नया साल है वह आपके जीवन में सभी प्रकार की खुशियों को लेकर आएगा। आज का जो पहला आर्टिकल हम इस डिस्कस करने जा रहे हैं वह संबंधित है जीएस पेपर 2 पॉलिटी से, और साथ ही साथ यह जो एडिटोरियल है इसको आप संबंधित कर सकते हैं जीएस पेपर 1 में सामाजिक मुद्दों से भी, विशेष रूप से महिला संबंधी मुद्दों से भी इसको जोड़ के देखा जा सकता है। मुख्य रूप से यह जो एडिटोरियल है यह संबंधित है विशेष विवाह अधिनियम के विविध प्रावधानों से। हाल के समय में विशेष विवाह अधिनियम जो 1950 के दशक में बनाया गया था वह काफ़ी चर्चा में रहा है। इसके तहत यह देखा जा रहा है कि अनेक राज्यों द्वारा धर्मांतरण विरोधी कानूनों को बनाया गया है, जिसमें विवाह को आधार बनाकर किए जाने वाले धर्मांतरण को रोके जाने के संदर्भ में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और दूसरे राज्यों ने भांति-भांति के प्रावधान किए हैं। तो अंतरधार्मिक विवाहों के संदर्भ में स्पेशल मैरिज एक्ट, विशेष विवाह अधिनियम की क्या भूमिका है? क्या यह अंतर धार्मिक आधार पर किए जाने वाले विवाहों के संदर्भ में उनकी स्वतंत्रता, उनके चयन की शक्ति की रक्षा करने में यह सफल रहा है अथवा नहीं? इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मामलों की हम चर्चा करेंगे इस एडिटोरियल के तहत। तो देख लेते हैं संदर्भ इसका क्या है। संदर्भ मैंने आपको बताया कि हम इसमें देखने जा रहे हैं स्पेशल मैरिज एक्ट, विशेष विवाह अधिनियम के आलोचनात्मक विश्लेषण को। विशेष विवाह अधिनियम अगर हम बात करें किस प्रकार का अधिनियम है, तो इसको 1954 में बनाया गया था। यह मुख्य रूप से भारत में अंतरधार्मिक और अंतरजातीय विवाह को पंजीकृत करने और उसे मान्यता देने वाला एक प्रमुख कानून है। इसके तहत कोई भी नागरिक एक अनुबंध यानी कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से दो व्यक्ति जो हैं वह अपनी शादी को विधि पूर्वक करने की यह अनुमति देता है, जिसके तहत आपको किसी भी प्रकार की धार्मिक औपचारिकता के निर्वहन की आवश्यकता नहीं है। यानी अगर मान लीजिए कोई हिंदू और कोई मुस्लिम आपस में विवाह करना चाहते हैं तो वह विशेष विवाह अधिनियम आदि के तहत अपने विवाह को रजिस्टर्ड करा सकते हैं और इसके माध्यम से उनके द्वारा किए जाने वाले विवाह को राज्य द्वारा स्वीकृति प्रदान की जाएगी। इसके तहत कुछ शर्तों के आधार पर उनके विवाह को विधिमान्य घोषित किया जाएगा, जिसके तहत दोनों पक्षों में से पति और पत्नी दोनों में से किसी भी कोई एक का जीवन साथी नहीं होना चाहिए। दोनों पक्ष जो हैं अपनी सहमति देने में सक्षम हो, यानी वो वयस्क हों और अपने फैसले लेने में सक्षम हो। इसमें पुरुष की आयु कम से कम 21 वर्ष और महिला की आयु कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। अगर ये सभी शर्तें पूरी होती हैं तो दोनों पक्ष जिस क्षेत्र में पिछले 30 दिनों से निवास कर रहे होते हैं, उस क्षेत्र में विवाह अधिकारी को उनके विवाह हेतु अनुमति पत्र वह दे सकते हैं, यानी मैरिज रजिस्ट्रार में जाकर वह अपनी शादी को प्रारंभ कर सकते हैं। इसके संदर्भ में यदि किसी को भी उनके विवाह से अनुमति आपत्ति होती है तो वह अगले 30 दिनों की अवधि में इसके खिलाफ नोटिस दायर कर सकता है। इस प्रकार की आपत्तियों पर विचार करने के 30 दिन की अवधि के बाद विवाह के पंजीकरण पर हस्ताक्षरण करने के लिए गवाहों के साथ विवाह की अनुमति दे दी जाती है। अब यदि कोई भी व्यक्ति यह मानता है कि दोनों में से कोई भी पक्ष आवश्यक शर्तों को पूरा नहीं करता है तो इसके खिलाफ आपत्ति दर्ज कराई जा सकती है और यदि आपत्ति सही पाई जाती है तो विवाह अधिकारी विवाह हेतु अनुमति प्रदान करने से मना भी कर सकते हैं। सामान्य रूप से देखा जाए तो इसमें प्रावधान इस प्रकार के हैं कि इसके माध्यम से दो विभिन्न धर्मों को माने जाने वाले व्यक्ति जो हैं, वह सरकारी आधार पर, एक सरकारी विधि मान्यता के आधार पर जो है कानूनों के तहत विवाह कर सकते हैं। अगर हम इस विवाह के अधिनियम की पृष्ठभूमि को देखें तो विशेष विवाह अधिनियम 1872 में इससे पहले भी बनाया गया था, जिसके तहत हेनरी मेन नामक एक विद्वान, एक ज्यूरिस्ट की महत्वपूर्ण भूमिका थी। इसके तहत भारत में ब्रह्म समाज आदि द्वारा 1860 से इसके तहत आंदोलन भी किया जा रहा था। इसमें मुख्य रूप से केशव चंद्र सेन जैसे महापुरुषों की भूमिका थी, जिनका ये मानना था कि विवाह आदि परंपराओं को हमें और सरल बनाना होगा। इसके तहत उनके द्वारा चलाए जाने वाले जो कैंपेन आदि था, उससे प्रभावित होकर अंततः ब्रिटिश सरकार के द्वारा 1872 में विशेष विवाह अधिनियम पारित किया गया। हालाँकि यह जो 1872 का कानून था, उसके साथ मूल समस्या यह देखी गई कि इसमें जो दो विभिन्न धर्मों के लोग आपस में विवाह करते थे तो उनको विवाह किए जाने की स्थिति में जो उनका पहले का जो उनका धर्म था, उसको उन्हें छोड़ना आवश्यक होता था। अब चूँकि इसमें धर्म को छोड़ने जैसी परंपराएँ विद्यमान थीं, इसी के चलते यह कानून ज़्यादा सफलता प्राप्त नहीं कर सका। हालाँकि अगर इसको हम मापें अगर हम इसका आकलन करें 19वीं शताब्दी के कानून के अनुसार 19वीं शताब्दी के समाज के अनुसार तो निश्चित रूप से ही ये एक क्रांतिकारी कदम था। अब इसमें जैसे जैसे समाज में परिवर्तन आते गए, विधियों में नवीन नवीन सिद्धांतों का आगमन होता गया, उसी के बढ़ावा देने के दृष्टिकोण से अब कानूनों में भी उदारता के सिद्धांत को, व्यक्तिवादिता के सिद्धांत को और व्यक्तिगत स्वायत्तता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इस 1872 के कानून को उन्नीस सौ चौवन में निरस्त कर दिया गया, रिपील कर दिया गया और नवीन कानून की व्यवस्था को लाया गया। कई आधारों पर इसे समान नागरिक संहिता की दिशा में एक पहला कदम भी माना जाता है, जिसके तहत यह माना जाता है कि चूँकि देश के सभी नागरिक संवैधानिक आधार पर समान होते हैं तो अतः उनके जो व्यक्तिगत कानूनों की जो स्थितियाँ हैं वह भी संविधान के अनुरूप एक समान होनी चाहिए, जिसका संबंध मुख्य रूप से विवाह, तलाक आदि मामलों से होता है। अब यह जो विशेष विवाह अधिनियम था वो इस दिशा में एक प्रगतिशील कदम के रूप में देखा गया, जिसके माध्यम से कोशिश ये की गई कि हम अपनी कानून व्यवस्था में एक उदारवाद, आधुनिकता, धर्मनिरपेक्षता और प्रगतिशीलता को बढ़ावा दे सकें। मूल रूप से इसके माध्यम से प्रयास किया गया कि भारत में भी अंतरधार्मिक आधार पर यदि वयस्क व्यक्ति विवाह करना चाहते हैं तो उन्हें विवाह की स्वतंत्रता प्रदान की जानी चाहिए। हालाँकि हाल के वर्षों में कई राज्यों जैसे कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आदि द्वारा मुख्य रूप से इसी अंतरधार्मिक विवाह को ही लक्षित करते हुए बहुत सारे धर्मांतरण विरोधी अधिनियम बनाए गए हैं, जो विशेष विवाह अधिनियम की मूल भावना को ही प्रभावित करते हुए दिखते हैं। अब इसके तहत कुछ ऐसी सीमाएँ भी विद्यमान हैं विशेष विवाह अधिनियम में जो इसे समय के साथ अप्रभावी बनाने लगी हैं। जैसे कि इसके तहत जब विवाह करने आप जाएँगे तो आपको विवाह किए जाने के पूर्व जो है एक तीस दिन का नोटिस दिया जाएगा, जिसमें यह प्रावधान होगा कि लोग आपके विवाह पर आपत्ति जता सकें। यह जो है एक प्रकार से आपकी व्यक्तिगत चयन की स्वतंत्रता स्वतंत्रता के अधिकार पर चोट पहुंचाता है और इससे आगे चलकर हिंसक प्रकार की मॉरल पुलिसिंग आदि को भी बढ़ावा मिलता है। इसके तहत यह भी देखा जा रहा है कि वर्तमान में यह जो कानून है इसका प्रयोग ऐसे ही लोगों द्वारा किया जा रहा है जो विदेश जाने के संदर्भ में एक वैध विवाह सर्टिफिकेट को प्राप्त करना चाहते हैं, या फिर ईसाइयों के द्वारा यदि आपसी सहमति के आधार पर विवाह विच्छेद किया जाना है तो वह इसके संदर्भ में स्पेशल मैरिज एक्ट के प्रावधानों का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ईसाइयों का जो पर्सनल लॉ है वह आपसी सहमति के आधार पर विवाह विच्छेद की स्थिति को स्वीकार नहीं करता। साथ ही साथ यह देखा जा रहा है कि जो विशेष विवाह अधिनियम है, जिसे मुख्य रूप से अंतरधार्मिक विवाहों को ही बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था, मूल रूप से इसी प्रावधान के संदर्भ में ही इसका अधिक प्रयोग नहीं हो रहा है, जो इसकी सीमा को दर्शाता है। बहुत सारे विद्वानों का इसके संदर्भ में कहना है कि स्पेशल मैरिज एक्ट कानून को अधिक उपयोग ना किया जाना या उसकी असफलता वह केवल और केवल कानून की असफलता के रूप में नहीं देखी जानी चाहिए, अपितु यह समाज की असफलता के रूप में भी देखी जानी चाहिए। इसके तहत हमें ये मानना होगा कि समाजों द्वारा विवाह को अभी भी एक शुद्ध रूप से निजी मामले के रूप में देखा जाता है और इसके संदर्भ में वे अपने निजी व्यक्तिगत कानूनों या रीति रिवाज परंपराओं के अनुसार ही विवाह को प्राथमिकता देते हैं और इसके तहत वह सरकारी मार्ग को बहुत कम अपनाना चाहते हैं। इसके तहत जब उन्हें किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है, तभी जो है विशेष विवाह अधिनियम जैसे प्रावधानों को लागू किया जाता है, अन्यथा इसे लागू नहीं किया जाता है। साथ ही साथ चूंकि विशेष विवाह अधिनियम के जो प्रावधान हैं वह विवाह करने वाले युगलों की पहचान को भी उजागर करने का प्रावधान रखते हैं। इसके तहत उसमें आप नोटिस देने के संबंधी प्रावधान को भी देखते हैं। इसके चलते इसकी बहुत सारी सीमाएं दिखाई पड़ती हैं, जिसका वर्तमान में ज़्यादा प्रयोग नहीं हो पाता है। अब इन्हीं सीमाओं को दूर किए जाने के संदर्भ में वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में इस संदर्भ में एक याचिका भी दायर की गई है, जिसमें यह कहा गया है कि विशेष विवाह अधिनियम को भी सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो हाल के वर्षों में प्राइवेसी के अधिकार से संबंधित, निजता के अधिकार से संबंधित जो विविध वाद प्रस्तुत किए गए हैं, उसके अनुरूप इसको बनाए जाने पर बल दिया जाना चाहिए। इसके तहत विशेष विवाह अधिनियम के प्रावधानों के तहत ये प्रावधान किया जाना चाहिए कि इससे विवाह करने वाले युगलों की स्वतंत्रता की तो रक्षा हो ही, साथ ही साथ उनकी पहचान भी उजागर ना हो पाए, इसके संदर्भ में भी प्रावधान करना होगा। साथ ही साथ हमें संपूर्ण विवाह पद्धति के संदर्भ में भी महिलाओं को व्यापक अधिकार मिले, इसके लिए भी कार्य करना होगा। इसके तहत न केवल उनको विवाह विच्छेद की स्थिति में पर्याप्त गुजारा भत्ता मिलना चाहिए, साथ ही साथ ऐसे कानूनों का निर्माण और उनके कार्यान्वयन को भी प्रशस्त करना होगा जिसमें पारिवारिक संपत्ति पर उनका समान अधिकार सुनिश्चित हो सके। वर्तमान में पारिवारिक संपत्ति के संदर्भ में बहुत सारे कानून और प्रावधानों आदि की विद्यमानता है, बावजूद उसके उसका बेहतर ढंग से कार्यान्वयन नहीं हो पाता, जो महिलाओं को विवाह के बाद उनकी पारिवारिक संपत्ति से एक प्रकार से पृथक सा कर देता है। साथ ही साथ हमें विवाह के क्षेत्र में स्वायत्तता को स्थापित करने, स्वतंत्रता को स्थापित करने के लिए प्रगतिशील कानूनों को बनाना होगा और विशेष रूप से हमें इस संदर्भ में कार्य करना होगा कि यदि अंतरधार्मिक विवाह के संदर्भ में इस प्रकार की स्थिति आए तो इसमें जो युगल हैं उनको अनावश्यक रूप से शोषण का सामना ना करना पड़े। अंतरधार्मिक विवाह के समान ही भारत में विवाह के संदर्भ में अंतरजातीयता का विषय भी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अंतरजातीय विवाह का विषय इसको जो है सुनिश्चित किए जाने की ज़रूरत है, इसके संदर्भ में कार्य किए जाने की ज़रूरत है और समाज में इस प्रकार के विवाहों को सामाजिक मान्यता प्राप्त हो सके इसको भी हमें कार्य करना होगा। इसके तहत कई बार ये देखा जाता है कि विशेष विवाह अधिनियम जैसे प्रावधान या फिर धर्म की स्वतंत्रता और दूसरे मूल अधिकार संबंधी प्रावधान विवाह की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करते हैं। बावजूद इसके विविध कानूनों की विद्यमानता के बावजूद समाज में अनेक समूह इसका लगातार विरोध करते देखे जाते हैं, जिसके आधार पर कई राज्यों आदि में ऑनर किलिंग जैसे घनघोर अपराध की स्थिति भी देखी जाती है। यही कुछ ऐसी बातें हैं जिसके निवारण के लिए हमें कार्य करने की आवश्यकता है। अब इसके तहत प्रश्न ये उठता है कि हमें क्या किया जाना चाहिए। सबसे पहले तो हमें विशेष विवाह अधिनियम की जो कमियाँ हैं उनको दूर करने के लिए प्रयास करने होंगे। इसके तहत जो विशेष विवाह अधिनियम के तहत जो पूर्व नोटिस दिए जाने की व्यवस्था है उसको समाप्त किया जाना चाहिए। वर्तमान में जो हम अंतर धार्मिक विवाहों आदि के संदर्भ में जो आप कह सकते हैं लव जिहाद तथाकथित प्रकार के विवादों को जो हम देख रहे हैं और इनके संदर्भ में जो होने वाली राजनीति है उससे हमें बचने की आवश्यकता है। समाज में हम इसके संदर्भ में पर्याप्त स्वतंत्रता, समानता, बंधुता जैसे संवैधानिक लक्ष्यों की स्थापना के साथ ही मूल अधिकारों के परिवर्तन के रूप में धार्मिक स्वतंत्रता को भी स्थापित कर सकें, इसके लिए हमें कार्य करना होगा। विशेष रूप से हमें विवाह को व्यक्तिगत निर्णय बनाने के साथ ही चूंकि यह पारिवारिक निर्णय से भी संबंधित होता है, विशेष रूप से ऐसी पद्धति में, ऐसी व्यवस्था में चूंकि महिलाओं को सबसे ज़्यादा त्याग किया जाता है, यही सब बातें कुछ ऐसी महत्वपूर्ण हैं जिसको ध्यान में रख के हमें सुधारों को किए जाने की आवश्यकता है।
मुख्य रूप से सुप्रीम कोर्ट द्वारा हाल के वर्षों में जो राइट टू प्रिवेसी, निजता के अधिकार आदि के संदर्भ में जो विविध प्रकार के फैसले लिए गए हैं, उसको दृष्टिगत रखते हुए हम विवाह जैसे कार्यों को भी निजी आधार पर सुनिश्चित करें। साथ ही साथ हम इसके संदर्भ में धर्म की स्वतंत्रता के साथ ही प्रगतिशील वादिता को भी इसमें स्थापित कर सकें, इसके लिए हमें कार्य करना होगा। मुख्य रूप से हाल के समय में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने लगातार जो हम धर्मांतरण पे डिबेट देख रहे हैं उसके संदर्भ में बहुत सारे प्रगतिशील निर्णय भी दिए हैं। इसके तहत इस बात को लगातार स्थापित किया गया है कि यदि दो वयस्क व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता और इच्छा से विवाह करना चाहते हैं तो उन्हें ऐसा करने का अधिकार है, और यदि वे स्वेच्छा से इसके संदर्भ में धर्मांतरण का मार्ग भी अपना रहे हैं तो वह भी उनकी धर्म की स्वतंत्रता का एक मूलभूत भाग है, वह उनके विवेक की स्वतंत्रता का भाग है जिसका सम्मान किया जाना चाहिए। साथ ही साथ विशेष विवाह अधिनियम और दूसरे जो प्रावधान हैं वह वर्तमान व्यवस्था के तहत विवाह को एक ऐसी पद्धति के रूप में स्थापित कर देते हैं जिसकी पवित्रता को बनाए रखने के लिए इसे लगातार जारी रखने की व्यवस्था पर कार्य किया जाता है। भले ही विवाह किए जाने वाले जो युगल हैं वो अपने जीवन से प्रसन्न हो अथवा नहीं। तो इसके संदर्भ में भी हमें विचार करना होगा, जिसमें पारस्परिक सहमति के आधार पर, म्यूचुअल कंसेंट के आधार पर यदि विवाह विच्छेद की स्थिति व्याप्त होती है तो हमें उस युगल आदि के संदर्भ में उसे पर्याप्त स्वतंत्रता देनी होगी, जिसके तहत इस बात को भी ध्यान रखना होगा कि विवाह के तहत वयस्क व्यक्ति, वयस्क युगल यदि प्रसन्न नहीं है तो उन्हें यह अधिकार मिलना चाहिए कि वह पारस्परिक सहमति के आधार पर विवाह विच्छेद को कर सकें, और इसके आधार पर ही हमें विवाह कानूनों आदि के संदर्भ में कार्य करने की आवश्यकता है। यानी विवाह जैसा प्रश्न हमें समाज के दृष्टिकोण के साथ ही कानूनी दृष्टिकोण से भी देखे जाने की आवश्यकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर छः पर दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण से है। मुख्य रूप से यह जो हमारा एडिटोरियल है यह संबंधित है अभी हाल में हुई तेंदुओं की जनगणना से, और तेंदुओं की जनगणना से लगातार ये बात सामने आई कि 2014 की तुलना में 2018 में जो तेंदुओं की संख्या है वह लगभग 60% तक बढ़ गई है। हालाँकि तेंदुओं की संख्या के संदर्भ में जो जनगणना की गई है उसमें कई सारी सीमाएँ हैं जिसके निवारण की भी आवश्यकता है। तो इसके संदर्भ में देख लेते हैं। तो हाल ही में 2018 में जो तेंदुओं की जनगणना संपन्न कराई गई थी उसके आंकड़ों को हाल ही में जारी किया गया है।
इसके तहत यह दिखाया गया है कि 2014 से 2018 की अवधि में तेंदुओं की जनसंख्या में लगभग 60% की वृद्धि हुई है। यह जो जनगणना है यह भारतीय स्तर पर 21 राज्यों में कराई गई। हालांकि इसके संदर्भ में विशेषज्ञों का कहना है कि हमें इसकी सीमाओं को दूर करने के लिए कार्य करना होगा, जिसमें 2018 की जनगणना जिस प्रकार से की गई है उसमें भी बहुत सारी ऐसी सीमाएं हैं जिसे हम सुधार कर कार्य कर सकते हैं। बहुत सारे विद्वानों का कहना है कि 2018 में जो हमने तेंदुओं की संख्या को लगभग बारह हजार आठ सौ बावन दिखाया है, उसकी तुलना में भारत में तेंदुओं की संख्या 20,000 से अधिक है, जिसको ध्यान में रखे जाने की आवश्यकता है। मुख्य रूप से 2018 की जो गणना, जनगणना के जो आंकड़े जारी हुए हैं उसमें जो तेंदुओं की जो गणना की गई वह मूल रूप से जो बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र हैं वहां पे की गई और इसके तहत जो तेंदुओं के अन्य पारंपरिक निवास स्थल हैं वहां पे गणना को नहीं किया गया है। जैसे कि जो बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र होते हैं, जो आप कह सकते हैं टाइगर रिजर्व आदि होते हैं, वहाँ तो बाघ आदि पाए जाते हैं, वहाँ तो तेंदुआ आदि भी पाए जाते हैं, लेकिन जो तेंदुए हैं वह केवल और केवल बाघ अभ्यारण्य क्षेत्रों में ही नहीं मिलते, वह कुछ और भी ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे रहना पसंद करते हैं, जैसे कि वह मुख्य रूप से चट्टानी क्षेत्र आदि में रहना पसंद करते हैं। वह ऐसे क्षेत्रों में रहना पसंद करते हैं जो छोटे शुष्क वन होते हैं। तेंदुओं की बहुत बड़ी संख्या ऊंचाई वाले हिमालय स्थल आदि पे भी पाई जाती है। इसके अलावा जो कृषि प्लांटेशन क्षेत्र होता है, जैसे कि कॉफ़ी के क्षेत्र, चाय प्लांटेशन क्षेत्र, वहाँ पे भी उनकी संख्या देखी जाती है। अब हमें जनगणना के संदर्भ में इन क्षेत्रों को भी ध्यान में रखना होगा और इसी को ध्यान में रख के अगर हम जनगणना को आगे बढ़ाएं तो निश्चित रूप से एक बेहतर संख्या हम प्राप्त कर सकेंगे। साथ ही साथ कोशिश ये करनी चाहिए कि जो सरकारी आधार पर जो जनगणना की जाती है, उस सरकारी आधार पर की जाने वाली जनगणना के साथ ही जो दूसरे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स आदि जो समय-समय पर अपने संसाधनों से जनगणना करते हैं, उनके आंकड़ों का भी प्रयोग करने की आवश्यकता हमें है, क्योंकि वह भी जो है सरकार के समान ही समान कार्य समय, समान कार्य अवधि और समान तकनीक का प्रयोग करके जनगणना करते हैं। तो अगर दोनों के आंकड़ों को मिलाकर हम एक आंकड़े पर पहुंचें तो निश्चित रूप से हम एक बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते हैं तेंदुओं की जनगणना के संदर्भ में। मुख्य रूप से हमें ऐसे क्षेत्रों पर ज़्यादा बल देना होगा जो पारंपरिक रूप से तेंदुआ सघन क्षेत्रों के रूप में विद्यमान हैं, जैसे कि कर्नाटक में B R T, M M hill, Kaveri संरक्षित क्षेत्र, जहाँ पे पारंपरिक रूप से काफ़ी बड़ी संख्या में तेंदुए विद्यमान रहे हैं।
इसी के साथ हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि 2014 की तुलना में 2018 की जो जनगणना की गई है, वह अधिक राज्यों में की गई है और इसके तहत जो क्षेत्र विस्तारित है, वह भी अधिक है। 2014 में जो जनगणना की गई थी, वह 18 राज्यों में की गई थी। इसमें जनसंख्या तेंदुओं की लगभग 7,910 देखी गई। इसमें जो कुल क्षेत्रफल था वह भी लगभग बानवे हज़ार एक सौ चौंसठ किलोमीटर था। इसकी तुलना में 2018 में जो जनगणना हुई है वह 21 राज्यों में विस्तारित है। इसमें एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को शामिल किया गया और इसमें जनगणना के क्षेत्र को व्यापक करने के साथ ही सरकार द्वारा जो कैमरा ट्रैप विधि आदि का प्रयोग किया गया था, कैमरों का प्रयोग किया गया था, उनकी संख्या भी अधिक थी। तो जो हम 60 प्रतिशत वृद्धि का आंकड़ा जो देख रहे हैं, उसमें हमें इस बात को महत्वपूर्ण रूप से स्थापित करना होगा कि किस प्रकार से क्षेत्र के बढ़ने से नेचुरली तेंदुओं की जो संख्या है वो बढ़ी है और यह जो है केवल और केवल संरक्षण उपायों का परिणाम नहीं है। साथ ही साथ हमें इस बात को भी ध्यान में रखना होगा कि वर्तमान में जो तेंदुओं की जनसंख्या है वह कई सारे खतरों का सामना कर रही है, जिसके तहत तेंदुओं के जो निवास स्थल होते हैं, जहाँ पे तेंदुए पारंपरिक रूप से पाए जाते हैं, उनके आवास को क्षति के चलते तेंदुओं की संख्या में निरंतर कमी आ रही है। मुख्य रूप से तेंदुओं के आवास क्षेत्र आदि में खनन आदि देखा जाता है, जिससे हम तेंदुओं की संख्या में कमी को देखते हैं। इसके अलावा पारंपरिक आधार पर कई जो औषधियाँ आदि हैं, उन औषधियों में तेंदुओं के शरीर की अंगों का प्रयोग किया जाता है, जिसके चलते इनका शिकार होता है। जो विविध प्रकार के अवसंरचनागत विकास हुए हैं, उसके माध्यम से कई बार तेंदुए वाहनों की चपेट में आकर मृत्यु का शिकार भी हो जाते हैं। जिस प्रकार से मानव जनसंख्या बढ़ रही है, जो सघन वन क्षेत्र हैं उनकी संख्या सीमित हो रही है। इससे मानव तेंदुआ संघर्ष भी लगातार देखा जाता है, जो इनकी संख्या को और भी कम कर देता है। साथ ही साथ मनुष्य समय-समय पर दूसरे जंगली जानवरों को पकड़ने के लिए कांटे आदि लगाता है, जिसमें फंसकर भी तेंदुओं की मृत्यु हो जाती है। तो हम अगर इन उपायों को ध्यान में रखते हुए, इन कारणों को ध्यान में रखते हुए तेंदुए संरक्षण के लिए कार्य करें तो हम काफ़ी बेहतर कार्य कर सकते हैं। जिसके तहत हमें ये देखना होगा कि जिन जिन विशिष्ट स्थलों पे तेंदुओं की संख्या है वह किस प्रकार की है।
इसमें समय के साथ किस प्रकार की बदलाव देखे जा रहे हैं, संख्या वास्तव रूप में बढ़ रही है अथवा नहीं, और साथ ही साथ तेंदुए संरक्षण प्रयासों में यदि सरकार निजी क्षेत्र और विशेषज्ञों के साथ मिलकर कार्य करे तो तेंदुआ संरक्षण प्रयासों को हम बेहतर रूप से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और एडिटोरियल की जो पेज नंबर छः पर दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में स्वास्थ्य से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है कोरोना वायरस से। भारत में कोरोना वायरस को लगभग एक साल पूरे होने वाले हैं। सबसे पहले केरल में मामला पिछले साल देखा गया था। अब जो है हमने एक साल इसमें गुजार दिए हैं। एक साल में भारत ने कोरोना वायरस के संदर्भ में बेहतर तैयारी को दिखाया है। इसके तहत न केवल हमने अपनी टेस्टिंग की क्षमता को बढ़ाया है, अपितु वैक्सीन विकास के क्षेत्र में भी हमारे द्वारा बेहतर कार्य किया गया है। जैसे जैसे वायरस का प्रसार हुआ है वैसे वैसे वायरस के संदर्भ में जन जागरूकता भी बढ़ी है और बहुत बड़ी संख्या में चूँकि कोरोना वायरस से लोग प्रभावित हुए तो उनके अनुभवों का भी अब भारत लाभ उठाने लगा है। इसके तहत जो उनको प्रतिरक्षा तंत्र का जो उनमें विकास हुआ, वह भारत के लिए आगे लाभकारी होगा, विशेष रूप से भारत में हर्ड इम्यूनिटी के विकास में। हालाँकि हाल के समय में यह देखा गया कि यूनाइटेड किंगडम में एक नए कोरोना वायरस का संस्करण उभर के आया है, जो बहुत तेज़ी से दुनिया के दूसरे क्षेत्रों में फैल रहा है। भारत में भी जो है बहुत सारे जो यूके से आने वाले जो यात्री हैं, उनमें इस वायरस के संस्करण को देखा गया, जो काफ़ी चिंता का विषय है। विश्व स्वास्थ्य संगठन जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन इसके संदर्भ में लगातार जानकारी उपलब्ध करा रहे हैं। विशेष रूप से यह जो कोरोना वायरस का नवीन संस्करण है, यह दक्षिण पूर्वी इंग्लैंड के क्षेत्र से उजागर किया गया। इसका जो है व्यापक रूप से अध्ययन किया गया है यूके आदि देशों में। इसके संदर्भ में देखा गया कि जो नवीन संस्करण इसका भर के आया है, इसमें जो तीव्र परिवर्तन हुआ है, उस वर्तमान संस्करण से यद्यपि मनुष्यों की मृत्यु दर जो है वह ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन यह जो संस्करण का जो बदलाव है वो इस कोरोना वायरस को और भी ज़्यादा संक्रमणशील बता देता है, जो काफ़ी चिंता का विषय है। क्योंकि यदि अधिक संक्रमणशील वायरस होगा तो यह अधिक से अधिक लोगों को प्रभावित करेगा, जो आगे चलकर मृत्यु को ही बढ़ाएगा। अब दुनिया जो है इस बात को ध्यान में रख के कार्य कर रही है। भारत को भी जो है इसके संदर्भ में कार्य करने की आवश्यकता है। यह जो नवीन वर्ष है, यह एक ओर तो कोरोना वायरस की वैक्सीन के विकास के संदर्भ में नवीन संभावनाओं को लेकर आ रहा है, वहीं दूसरी ओर हमें यह भी ध्यान में रखना होगा कि नवीन वर्ष विशेष रूप से वायरस के लड़ने आदि के संदर्भ में नवीन चुनौतियों को भी लेके आ रहा है, जिसमें 2020 में जो हमने कोरोना वायरस से संबंधित टेस्टिंग को बढ़ाने के लिए प्रयास किए, जन जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए प्रयास किए। अब 2021 में हमें अपनी प्राथमिकताएँ थोड़ी बदलनी होंगी। इसके तहत कोशिश ये करनी होगी कि कोरोना वायरस में जिस प्रकार से तीव्रता से परिवर्तन होता है, उसमें हम इस बात को भी ध्यान में रखें कि जो व्यक्ति कोरोना वायरस से प्रभावित हो रहे हैं, उन व्यक्तियों में कोरोना वायरस का कौन-कौन सा संस्करण देखा जा रहा है, इसकी पहचान करनी होगी। और इसके लिए हमें कोरोना वायरस का जो आनुवांशिक पदार्थ होता है, आरएनए आदि, उसका हमें पूर्ण जीनोम सीक्वेंसिंग करवाना होगा। जीनोम सीक्वेंसिंग में क्या होता है? तो जीनोम सीक्वेंसिंग के तहत वायरस जो मुख्य रूप से आरएनए पदार्थ से बना होता है, उस आरएनए पदार्थ और उसमें उपस्थित प्रोटीन्स आदि का पूर्ण अध्ययन किया जाता है और इस बात की पहचान की जाती है कि उसमें किसी नवीन प्रकार के परिवर्तन को देखा जा रहा है अथवा नहीं। इसके तहत वायरस में हुए बदलावों की पहचान की जाती है और इसको सुनिश्चित करने के लिए उसमें विद्यमान आनुवांशिक पदार्थ जैसे कि आरएनए आदि उसकी पूर्ण रूप से जांच की जाती है। लेकिन वायरस के आनुवांशिक पदार्थ की पूर्ण रूप से जांच करने के लिए उसके पूरी जीनोम यानी उसके पूरे आनुवांशिक पदार्थ को हमें सीक्वेंस करना होता है, उसकी पूरी जो है हमें मानचित्रण करने की आवश्यकता होती है, जो बेहद तकनीकी कार्य है। भारत ने अभी तक वायरस के संदर्भ में वैक्सीन आदि को बनाए जाने की दिशा में या फिर उससे संबंधित टेस्टिंग किट्स आदि को बनाए जाने की दिशा में काफ़ी परिवर्तन किए हैं, काफ़ी विकास भी किए हैं। हालांकि वायरस की पूर्ण प्रकार से जीनोम सीक्वेंसिंग आदि के संदर्भ में हमने अभी ज़्यादा प्रगति नहीं की है। वर्तमान में भारत ने इसके संदर्भ में मात्र 5000 परीक्षणों को ही किया है, जबकि इंग्लैंड, यूके आदि देशों में इसके संबंध में लगभग डेढ़ लाख तक परीक्षण किए जा चुके हैं। अब इसी के संदर्भ में भारत का जो अब आप कह सकते हैं जो प्राथमिकता होनी चाहिए वह भारत में विद्यमान वायरस के अलग-अलग संक्रमणों की पहचान करना होना चाहिए और इसकी लैब में जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जानी चाहिए, उसकी पूरे आनुवांशिक पदार्थों का मानचित्रण कराया जाना चाहिए ताकि हम इस बात की पहचान कर सकें कि भारत में वायरस के कौन-कौन से नवीन संस्करण विद्यमान हैं। आने वाला जो 2021 का जो वर्ष है वह हमारे लिए और दुनिया के लिए एक वैक्सीन के वर्ष के रूप में देखा जा सकता है, जिसमें भांति-भांति की वैक्सीन जो है हमें दिखाई देंगी। हालांकि वैज्ञानिक इस संदर्भ में लगातार इस बात की भी चेतावनी दे रहे हैं कि वर्तमान में वायरस के इतने ज़्यादा संस्करण दिखाई दे रहे हैं, उसमें इतनी तेज़ी से परिवर्तन हो रहा है कि ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि वायरस के कुछ संस्करण जो हैं वो वैक्सीन के प्रति प्रतिरोधी हो जाएं अथवा वह वैक्सीन की प्रभाविता से ही बच जाएं। यही कारण है कि 2021 हमारे लिए नवीन चुनौतियों को लेके आ रहा है, जिसमें हमें निरंतर आधार पर मॉनिटरिंग करनी होगी। साथ ही साथ हम एक और बेहतर प्रभावी वैक्सीन बना सकें, इसके लिए भी हमें निरंतरता से प्रयास करना होगा। इसका मतलब नया साल जो है वह हमारे लिए नई प्राथमिकताओं और चुनौतियों को लेके आने वाला है, जिसके लिए हमें तैयार रहना होगा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं अगले एडिटोरियल की, जो दिया गया है पेज नंबर छः पर, और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है अभी हाल में ही किसान समूहों द्वारा किए जा रहे किसान बिलों के संदर्भ में। अब इसके संदर्भ में एक ये परिवर्तन देखा गया है कि किसान समूहों और केंद्र के बीच कुछ मुद्दों पर सहमति बन गई है। इसके तहत सरकार ने इस बात पर सहमति जाहिर की है कि वह किसानों द्वारा जो स्टबल बर्निंग की जाती है, पराली जलाया जाता है, कृषि अवशेष जलाया जाता है, जिसको आईपीसी की विविध धाराओं के तहत दंडनीय अपराध बनाया गया है, उस दंडनीयता के प्रावधान को बाहर कर दिया जाएगा और किसानों द्वारा पराली जलाए जाने को अब कानूनी आधार पर दंडनीय बनाए जाने की सीमा से बाहर किए जाने पर एक प्रकार की सहमति बनी है। साथ ही साथ किसानों को जो बिजली सब्सिडी आदि दी जाती है, उसके संदर्भ में भी सरकार का कहना है कि इस पे विचार लगातार जारी रहेगा, इसको आगे भी जारी रखने का लगातार प्रयास किया जाएगा। हालांकि जो मूल मुद्दा है उस पे जो है अभी भी सहमति नहीं बन पाई है, जिसमें किसान निरंतर ये प्रयास कर रहे हैं, किसान जो है निरंतर ये बल दे रहे हैं कि हमें तीनों कृषि कानूनों को रद्द करवाना है, इसके संदर्भ में वह दृढ़ है। साथ ही साथ उनका ये कहना है कि जो न्यूनतम समर्थन मूल्य की व्यवस्था है उसको एक वैधानिक गारंटी दी जानी चाहिए ताकि उसको भविष्य में किसी प्रकार से भी नकारात्मक रूप से प्रभावित ना किया जा सके। अब इसके संदर्भ में लगातार वार्ता जारी है। चार जनवरी को फिर से जो है इसके संदर्भ में वार्ता की जाएगी और कोशिश ये की जा रही है कि दोनों पक्ष शांतिपूर्ण आधार पर कार्य कर सकें। सरकार का इसके संदर्भ में कहना है कि तीनों कृषि कानूनों की जो विद्यमानता है वह निश्चित रूप से भविष्य में कृषि आय को बढ़ाएगी। हालांकि किसान कानूनों को बनाए जाने के संदर्भ में जिस प्रकार से सरकार द्वारा व्यापक परिचर्चा नहीं की गई वह वर्तमान में तनावों को बढ़ाने वाला है। साथ ही साथ सरकार द्वारा जो सब्सिडी के आधार पर जो बिजली आदि दी जाती है उसके संदर्भ में जो सहमति आदि प्रदान की गई है वह भी बहुत सारी चुनौतियों को सामने ला सकता है, क्योंकि सब्सिडी से दी जाने वाली बिजली जो होती है वह अधिक भूगर्भिक जल के बाहर निकालने का कारक बनती है।
यह जो है ऐसी जल सघन फसलों को उगाए जाने को भी प्रोत्साहित करती है जो उक्त कृषि जलवायु क्षेत्र में हो सकता है अनुकूल ना हो। इसके माध्यम से पंजाब हरियाणा क्षेत्र में चावल की फसल को बढ़ावा मिला है जो वहाँ की कृषि जलवायु क्षेत्र के अनुकूल नहीं है, और इससे न केवल पंजाब हरियाणा क्षेत्र की जो फसल पद्धति है, जो क्रॉपिंग पैटर्न है, उस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है, साथ ही साथ सस्ती मिलने वाली बिजली से जो वहाँ की भूगर्भिक जल निकाला जाता है वह भी इससे नकारात्मक रूप से प्रभावित हुआ है। इसको भी हमें ध्यान रखना होगा। बहुत सारे विशेषज्ञों का कहना है कि कृषि बिलों का जो विरोध है वह चूंकि मूल रूप से पंजाब और हरियाणा के किसानों द्वारा ही किया जा रहा है, क्योंकि सरकारी अधिग्रहण की व्यवस्था और न्यूनतम समर्थन मूल्य की व्यवस्था का सबसे ज़्यादा लाभ भी उन्हें प्राप्त हुआ है। ये कुछ ऐसी बातें हैं जो सरकार को इसके संदर्भ में विचार करने पर बाध्य कर रही हैं। सरकार का ये कहना है कि कृषि बिलों को लेकर किया जाने वाला जो विरोध है वह भौगोलिक आधार पर पूरे देश में व्याप्त नहीं है। साथ ही साथ एमएसपी की व्यवस्था को लेकर भी अभी पूरी तरीके से सरकार का ये कहना है कि एमएसपी का जो संबंध है वह कृषि बिलों से पूरा पूरा डायरेक्ट रूप से, प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है। यही कारण है कि सरकार किसानों की दोनों मांगों को माने जाने के संदर्भ में अभी थोड़ा सशंकित है। यही कारण है कि दोनों पक्ष लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि एक मध्य मार्ग निकाला जा सके। अब इसके तहत कोशिश ये करनी होगी कि एक ओर तो हम इस पे लगातार बातचीत जारी रखें, वहीं दूसरी ओर हम किसानों के कल्याण को भी सुनिश्चित कर सकें और किसान कल्याण को सुनिश्चित किए जाने के संदर्भ में जो विविध समितियों आदि की रिकमेंडेशन दी गई हैं, जैसे कि राष्ट्रीय किसान आयोग आदि, उसको भी जो है हम जारी रखें, उसको भी जो है हम लागू करें, ताकि किसानों के कल्याण का जो मूल मुद्दा है वो पीछे ना रहे। और इसके संदर्भ में केंद्र को किसानों, राजनीतिक दलों और राज्यों के साथ मिलकर कार्य करना होगा। ठीक है, चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर सात पे दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण और पारिस्थितिकी से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है हमारे वर्तमान में पर्यावरण की स्थिति से, जलवायु परिवर्तन की स्थिति से, और वर्तमान में तो हम उत्तर भारत में एक गंभीर प्रकार की शीत लहरी को देख रहे हैं। बावजूद इसके यह कहा जा रहा है कि 2021 जो है वह पृथ्वी के सबसे गर्म वर्षों में से एक हो सकता है। हाल के वर्षों में जिस प्रकार से तापमान निरंतरता के आधार पर बढ़ा है, उससे बहुत सारी जलवायु चमर चरम स्थितियां विद्यमान हो रही हैं, जिसमें अत्यधिक स्तर में बाढ़ देखी जाती है, अत्यधिक पानी देखा जाता है, सूखा देखा जाता है, चक्रवात देखा जाता है, और ये सारी जो स्थितियां हैं वह भारत को निरंतरता के आधार पर प्रभावित कर रही हैं। हाल ही में आई Council on energy environment and water की रिपोर्ट भी इसकी पुष्टि करती है, जिसके तहत इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत के जो 75 प्रतिशत जिले हैं, जिसमें देश की लगभग आधी जनसंख्या रहती है, वह चरम जलवायु जोखिमों से बेहद सुभेद्य हैं। इसके तहत भारत द्वारा 1970 से 2005 के काल में 250 चरम जलवायु घटनाओं का सामना किया गया था। हालाँकि 2005 के बाद इस तरीके की 310 से अधिक जलवायु, चरम जलवायु घटनाएँ हमने देखी हैं। 2019 और अगर हम इसकी तुलना करें 1990 से 2019 के काल में तो भारत को इसकी आर्थिक क्षति भी झेलनी पड़ी है, जिसके तहत भारत को इस प्रकार की चरम जलवायु स्थितियों के चलते 100 बिलियन डॉलर से अधिक का घाटा झेलना पड़ा है। साथ ही साथ भारत में जो बाढ़ की विभीषिका है, भूस्खलन की घटनाएँ हैं, अत्यंत बारिश की स्थिति है, वह भी जो है कई गुना बढ़ी है। इसके तहत यह भी देखा गया है कि भारत में जो सूखा प्रभावित जिले हैं, वह भी पिछले दो दशकों में वार्षिक आधार पर तेरह गुना से अधिक बढ़े हैं। इसके तहत हमने हाल के वर्षों में चक्रवात की इंटेंसिटी, तीव्रता को भी दुगना होते देखा गया है और भारत के लगभग 40 प्रतिशत शहरों में हम इसमें एक प्रकार का दो तरफा ट्रेंड या स्वैप की स्थिति को देखते हैं, अदला बदली की स्थिति को देखते हैं, जिसके तहत जिन क्षेत्रों में पारंपरिक रूप से सूखा पड़ता रहा था, अब वहाँ पे हम बाढ़ की घटनाएँ देख रहे हैं। जहाँ पे बाढ़ की घटनाएँ हुआ करती थीं, वहाँ पे हम सूखे की घटनाएँ देख रहे हैं। तो यह कुछ ऐसे साइंस हैं जिसके लिए हमें कार्य करना होगा। साथ ही साथ अभी हाल में ही पेरिस जलवायु सम्मेलन के जो पाँच वर्ष पूरे हुए थे, उसमें संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में क्लाइमेट एम्बिशन समिट कराया गया और इसके माध्यम से जो जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए हमें जिस प्रकार से लोचशील दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, जिस प्रकार से हमें अपनी अर्थव्यवस्थाओं आदि को अनुकूलित करना होगा, इसके लिए काफ़ी बल दिया गया। इसी के चलते 2021 को मेक इट और ब्रेक इट यानी करो या मरो प्रकार के वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। भारत के लिए भी प्रयास करना है, भारत को भी जो है इसके संदर्भ में कोशिश करने की आवश्यकता है कि हम चरम जलवायु घटनाओं से बेहतर ढंग से निपट सकें और इसके संदर्भ में हमें एक बेहतर अनुकूलन की व्यवस्था और लोचशीलता की क्षमताओं को स्थापित करने के लिए काम करना होगा। इसके तहत हमें एक इस प्रकार के मिशन को स्थापित करने की ज़रूरत है, मिशन को प्रारंभ करने की ज़रूरत है जो भारत की जलवायु लोचशीलता को बढ़ा सके।
इसके लिए पर्यावरण और स्वास्थ्य जोखिम को कम करने से संबंधित मिशन को प्रारंभ करना होगा, जिसके तहत हम आपातकालीन तैयारी को बढ़ा सकें। साथ ही साथ जो हमारे महत्वपूर्ण क्रिटिकल संसाधन हैं उनको हम सुरक्षित कर सकें, उनके संदर्भ में हम बेहतर लोचशील अवसंरचना का विकास कर सकें, इसको भी स्थापित करने की आवश्यकता है। इसके तहत हमें राष्ट्रीय स्तर के साथ ही उपराष्ट्रीय, जिला, क्षेत्रीय स्तर पर जो डेटा है उसको समायोजित करना होगा, उसको आपस में जोड़ना होगा, ताकि प्रत्येक प्रकार का बेहतर डाटा के आधार पर हम एक बेहतर प्लानिंग नियोजन कर सकें। मुख्य रूप से हमें इन बातों पे भी ध्यान रखना होगा कि भारत में जलवायु के सामना करने के प्रति, जलवायु परिवर्तन का सामना करने के प्रति जो हमारी पारंपरिक जलवायु लोचशील परंपराएं हैं उनका भी हम ध्यान रख सकें, उनको हम मानकीकृत कर सकें, उनको हम बेहतर रूप से बढ़ावा दे सकें। इसके तहत हमें स्वदेशी समुदायों पर विशेष रूप से बल देना होगा। साथ ही साथ हमें पूरे भारत आदि के संदर्भ में एक कॉम्प्रिहेंसिव समग्र प्रकार के जलवायु जोखिम एटलस का निर्माण करना चाहिए, जिसमें प्रत्येक क्षेत्र में किस प्रकार का जोखिम व्याप्त है इसकी हम पहचान कर सकें और इस आधार पर हम राष्ट्रीय, राज्य, जिला स्तरों पर बेहतर निर्णय कर सकें, ताकि जिस क्षेत्र में जिस प्रकार का जलवायु जोखिम है उसकी पहचान करते हुए हम कार्य करें। जैसे कि भारत में शहरी क्षेत्रों में ऊष्मा तनाव जैसी स्थितियां विद्यमान हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में फसल हानि जैसी स्थितियां विद्यमान हैं, इसको कम किया जा सके। आक्रामक और संक्रामक रोगों की जो आशंका दिखाई देती है उसको कम किया जा सके। जैव विविधता का ह्रास हमें जो दिखाई देता है उसको हम कर सकें और इसके लिए हम समुदायों और व्यावसायिक समूहों का भी हम सहयोग प्राप्त कर सकें, इसके लिए भी कोशिश करनी होगी। साथ ही साथ हमें एक ऐसा अवसंरचना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना होगा जो जलवायु की चरम घटनाओं के प्रति जलवायु प्रूफ हो। इसके तहत हमें जलवायु कार्यवाही प्रयासों को किए जाने की दिशा में न केवल बेहतर वित्तीय प्रयासों को प्राप्त करना होगा, साथ ही साथ हम एक बेहतर वित्तीयन की व्यवस्था को प्राप्त कर सकें, बेहतर फिनेंसिंग की व्यवस्था को प्राप्त कर सकें, इसके लिए हमें राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्य करना होगा, जिसके तहत विकासशील देशों आदि को ग्रीन क्लाइमेट फंड आदि के माध्यम से बेहतर वित्तीयन किया जाना चाहिए। साथ ही साथ इस पूरी वित्तीयन की व्यवस्था में जो आवंटन होना चाहिए वह इस प्रकार का होना चाहिए कि हम अपनी अवसंरचना को अनुकूलित कर सकें। इसके लिए हमें फाइनेंसिंग के क्षेत्र में अनुकूलन के लिए 50% तक वित्त को बढ़ाने की आवश्यकता है।
साथ ही साथ हमें एक जलवायु प्रतिरोध की स्थिति को बनाने के लिए निजी क्षेत्र को विश्वास में लेना होगा, दोनों को साथ मिलकर अवसंरचना का विकास करना होगा और इसके तहत पारंपरिक ज्ञान को बढ़ाने के साथ ही विकासशील देश को भी आगे बढ़ाने के लिए कार्य करना होगा। क्योंकि हमारे समक्ष एक नवीन वर्ष सामने खड़ा है, इसके लिए हमें आवश्यकता है कि हम इसके संदर्भ में बेहतर ढंग से प्रयास करें ताकि हम एक बेहतर जलवायु प्रयास को शामिल करते हुए आगे बढ़ सकें, जिससे जो भारत को समय-समय पर विविध प्रकार के चरम जलवायु स्थितियाँ का सामना करना पड़ता है, उसका भारत को कम से कम जो है हानि हो और इसके लिए हम सदैव तैयार रहें। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन की। Drugs controller general of India के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। DCGI central drugs standard control organisation CDSCO के तहत भारत में रक्त और रक्त उत्पादों, टीकों, आईवी तरल पदार्थ जैसी दवाओं की निर्दिष्ट श्रेणियों की लाइसेंसिंग की मजदूरी मंजूरी के लिए जिम्मेदार है। यह दवाओं की गुणवत्ता के संबंध में किसी भी विवाद के मामले में अपीलीय प्राधिकारी के रूप में कार्य करता है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो drugs controller general of India DCGI के संदर्भ में दोनों के दोनों जो कथन हैं वो सही हैं। उत्तर हो जाएगा हमारा सी। मुख्य रूप से drugs controller general of India Bharat में टीकों के विकास में, वैक्सीन के विकास में उनको मंजूरी दिए जाने के संदर्भ में महत्वपूर्ण रखता है। विशेष रूप से जो कोरोना की वैक्सीन का विकास किया जा रहा है उसको सार्वजनिक मंजूरी दिए जाने के संदर्भ में इसकी मंजूरी जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और हाल में भारत के जो डायरेक्टर जनरल हैं, ठीक है, drugs controller general of India हैं वीजी सोमानी, उन्होंने ये हिंट दिया है कि जिस वैक्सीन का ट्रायल भारत में किया जा रहा है और इससे संबंधित जो डेटा जो उपलब्ध कराया गया है डीसीजीआई को, उसको भविष्य में अनुमति दी जा सकती है। तो drugs controller general of India central drugs standard control organisation के तहत भारत में रक्त और रक्त उत्पाद, टीकों, आईवी फ्लूइड जैसी दवाओं की निर्दिष्ट श्रेणियों के लाइसेंसिंग को मंजूरी देता है। यह भारत में दवाओं के निर्माण, बिक्री, आयात, वितरण के मानक और गुणवत्ता निर्धारित करता है। साथ ही साथ दवाओं की गुणवत्ता में यदि कोई विवाद होता है तो उसमें अपीलीय प्राधिकारी के रूप में भी कार्य करता है। साथ ही साथ ड्रग्स आदि के संदर्भ में मानक तैयार करना, उनका रखरखाव करना, ड्रग्स और कॉस्मेटिक एक्ट का प्रवर्तन करना, उसमें एकरूपता लाना और इसमें जो राज्य स्तर पर जो ड्रग एनालिस्ट वगैरह नियुक्त किए जाते हैं उनके प्रशिक्षण का भी कार्य इसके द्वारा किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन मेघदूत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जलवायु परिवर्तन, अति नगरीकरण, साइबर सुरक्षा की उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑपरेशन मेघदूत जो है डी आंसर होगा इसका, उपरोक्त में से कोई नहीं, जो मुख्य रूप से भारतीय सेना द्वारा सियाचिन ग्लेशियर पर अधिग्रहण किए जाने से संबंधित एक मिशन था। तो उत्तर हो जाएगा हमारा डी। तो हाल के संदर्भ में इसलिए चर्चा में रहा क्योंकि भारत में जो इसको लॉन्च किए जाने के संबंध में जो प्रमुख आप कह सकते हैं कर्नल थे, कर्नल नरिंदर कुमार, जिन्हें कर्नल बुल कुमार के नाम से नाम से जाना जाता था, जिनको सियाचिन हीरो के नाम से भी हम जानते थे, उनका भी हाल में ही निधन हो गया है और उनको ऑपरेशन मेघदूत की सफलता में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में याद किया जाता है। ऑपरेशन मेघदूत क्या था? तो ऑपरेशन मेघदूत एक भारतीय सशस्त्र बल का ऑपरेशन था जो 13 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को शुरू किया गया। इसके माध्यम से कश्मीर में सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए एक ऑपरेशन शुरू किया गया। यह दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्रों में लॉन्च किया गया पहला हमला था। यह जो है सियाचिन जो है साल्टोरो रिज पर छिहत्तर किलोमीटर लंबा ग्लेशियर है, जो हिमालय पर्वत में पूर्वी काराकोरम श्रेणी में स्थित है। यह है बिंदु एन जे अंठानवे बयालीस के उत्तर पूर्व में स्थित है, जहां भारत और पाकिस्तान के बीच नियंत्रण रेखा समाप्त होती है और इसे भौगोलिक रूप से आप लद्दाख में पाते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये वाला जो क्षेत्र है ये सियाचिन ग्लेशियर के नाम से जाना जाता है। इसकी लंबाई लगभग 70 किलोमीटर है। यह लगभग आप कह सकते हैं 5750 से 3620 मीटर की ऊंचाई पर है और इसका टेम्परेचर जो है 70 डिग्री तक नीचे गिर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कांग्रेस अधिवेशनों में से सही सुमेलित युग्मों की पहचान करें। कांग्रेस अधिवेशन और उसके अध्यक्ष 1909 लाहौर मदन मोहन मालवीय, 1920 नागपुर सी विजय राघवाचार्य, 1922 गया मौलाना मोहम्मद अली। केवल एक और दो, केवल दो, केवल तीन के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कांग्रेस अधिवेशनों में पहला सही है, दूसरा भी सही है, हालांकि तीसरा जो है सही सुमेलित नहीं है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ए, केवल एक और दो। तो आज जो है इसके संदर्भ में हंड्रेड ईयर आर्टिकल में खबर आई है, जिसमें नागपुर अधिवेशन के बारे में चर्चा की गई है, जिसे मुस्लिम लीग द्वारा भी स्वीकार किया गया था। 1922 का जो कांग्रेस अधिवेशन गया में हुआ था, उसमें चितरंजन दास, जिनको सी आर दास के नाम से जाना जाता है, उनकी अध्यक्षता की गई थी, जबकि मोहम्मद अली ने 1923 के काकीनाडा में हुए कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। डंपिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। अर्थशास्त्र में डंपिंग एक प्रकार का आक्रामक मूल्यन प्रीडेटरी प्राइसिंग है, जो विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्य क्षेत्र में देखा जाता है। यह एक विदेशी व्यापार में बाजार हिस्सेदारी बढ़ाने या प्रतिस्पर्धा को हटाने के इरादे से किया जाता है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों की ना तो एक ना ही दो, तो इसका सी आंसर हो जाएगा। दोनों कथन सही हैं डंपिंग के संदर्भ में। अब ये जो मुद्दा तब चर्चा में आया क्योंकि भारत में जो विस्कोस यान जिसका प्रयोग विविध प्रकार के कपड़े आदि बनाने में किया जाता है, उस पे लगाई जाने वाली एंटी डंपिंग ड्यूटी को हटाने के संदर्भ में प्रस्ताव किया गया है, क्योंकि विस्कोस यान जो है उसको स्थानीय आधार पर काफ़ी क्षेत्रों में यूज़ किया जाता है और यदि उस पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती रही है तो इसके माध्यम से इसके जो दाम हैं वो बढ़ जाते हैं, जो इसे अप्रतिस्पर्धाकारी बना देता है। ठीक है, तो डंपिंग क्या होती है? एक प्रकार का प्रिडेटरी प्राइसिंग है, आक्रामक मूल्यन है, जो विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक क्षेत्र में देखा जाता है। डंपिंग एक ऐसी स्थिति होती है जब कोई निर्माता या बाजार, जैसे कि मान लीजिए चीन, किसी उत्पाद को दूसरे देश में बहुत कम कीमत पर किसी वस्तु को भेजे जो उस देश की घरेलू कीमत से कम या उत्पादन लागत से भी कम हो। जैसे कि मान लीजिए चीन में कोई बल्ब दस रुपए का बनाया जाए और भारत में वो उसको एक रुपए में ही बेचने लगे ताकि भारत के बाजार पर कब्जा कर ले, इसे कहा जाता है डंपिंग, जिसके माध्यम से विदेशी बाजार में बाजार की हिस्सेदारी बढ़ाने या प्रतिस्पर्धा को हटाने का प्रयास किया जाता है। इसी से रिलेटेड एक और टर्म है जिसे कहा जाता है CVD, countervailing duty. Countervailing duty subsidy के प्रतिकूल प्रभावों को कम करने के लिए लगाया गया व्यापार आयात शुल्क है, जिसमें विश्व व्यापार संगठन के नियमों के तहत इसे लगाया जा सकता है और इसे सब्सिडी विरोधी ड्यूटी भी कहते हैं। इसके तहत यदि कोई जांच देश जो है जांच करे और ये पता लगाए कि कोई विदेशी देश अपने देश में घरेलू सब्सिडी देकर गंतव्य देश यानी जहां पे उस उत्पाद को भेजा जा रहा है वहां के आपूर्तिकर्ताओं को नुकसान पहुंचाता है, तो वह डब्ल्यूटीओ के नियमों के अनुसार काउंटर वेलिंग ड्यूटी को लगा सकता है। अब काउंटर वेलिंग ड्यूटी के माध्यम से कोशिश ये की जाती है कि जो दूसरे देश में जो सब्सिडी आदि देने के माध्यम से जो उत्पाद की कीमत को बढ़ाने का प्रयास किया जाता है, सॉरी कीमत को घटाने का जो प्रयास किया जाता है उसको कम किया जा सके और इसे डब्ल्यूटीओ के नियमों के अनुसार सही माना जाता है। हालांकि एंटी डंपिंग ड्यूटी और सीवीडी में एक महत्वपूर्ण अंतर यह है कि एंटी डंपिंग ड्यूटी को उन सामानों पर लगाया जाएगा जो काफ़ी कम कीमत पर आयात किए जाते हैं, जबकि काउंटर वेलिंग ड्यूटी को निर्यात करने वाले देश में सब्सिडी वाले उत्पादों पे लगाया जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको समझना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पर व्यापक सम्मेलन comprehensive convention on international terrorism CCIT के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पर व्यापक सम्मेलन एक प्रस्तावित संधि है जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के सभी रूपों को अपराधी बनाने और आतंकियों, उनके वित्त पोषक और समर्थकों को धन, हथियारों और सुरक्षित स्थानों तक पहुँच से वंचित करने का इरादा रखता है। यह उन्नीस सौ छियानवे में भारत द्वारा प्रस्तावित एक मसौदा है जिसे संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाया जाना बाकी है। यह अन्य बातों के अलावा दक्षिण एशिया में सीमा पार आतंकवाद के लिए पाकिस्तान के कथित समर्थन के मुद्दे को भी संबोधित करता है। केवल एक, केवल एक और दो, एक दो और तीन की उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सीसीआईटी के संदर्भ में तीनों के तीनों जो कथन है वो सही हैं। यह जो मुद्दा तब चर्चा में आया जब भारत द्वारा अब एक जनवरी से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्यता ले ली गई है। अब यह अपेक्षा की जा रही है कि भारत खुद उसके द्वारा प्रस्तावित कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल टेररिज्म को आगे बढ़ाएगा। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पर व्यापक सम्मेलन comprehensive convention on international terrorism एक प्रस्तावित संधि है जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के सभी रूपों को अपराधी बनाने और आतंकियों, वित्तपोषकों और उनके समर्थकों को धन, हथियार, सुरक्षित स्थानों तक पहुँच से वंचित करने का इरादा रखता है। यह उन्नीस सौ छियानवे में भारत द्वारा प्रस्तावित एक मसौदा था जिसे संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अभी तक अपनाया नहीं गया है। इसके माध्यम से कोशिश की जा रही है कि आतंकवाद की कोई भी सार्वभौमिक परिभाषा ना हो, आतंकवाद की इस प्रकार की परिभाषा स्थापित की जा सके जिसमें किसी भी व्यक्ति को यह अधिकार ना दिया जाए कि कोई आतंकवाद को अच्छा या बुरा कह सके। इसके माध्यम से कोशिश की जाए कि आतंकवाद की इस प्रकार से परिभाषा स्थापित की जाए कि आतंकवादियों की पहचान सार्वभौमिक आधार पर की जा सके। इसमें आतंकवाद उद्भव देश की परवाह किए बिना सभी समूहों पर प्रतिबंध लगाया जा सके, उनको जो धन दिया जाता है, उनके जो सुरक्षित ठिकाने होते हैं उनको ख़त्म किया जा सके। जो सीमा पार आतंकवाद होता है उसके समूहों को अभियोजित किया जा सके, कानून के दायरे में लाया जा सके। सीमा पार आतंकवाद को एक ऐसा अपराध बनाया जा सके कि सीमा पार से आतंकी कार्रवाई करने वाले व्यक्ति को एक देश से दूसरे देश में प्रत्यर्पित किया जा सके। और साथ ही साथ दक्षिण एशिया में जो हम सीमा पार आतंकवाद देख रहे हैं और उसमें जो पाकिस्तान की भूमिका देख रहे हैं उसको भी संबोधित किया जा सके। अब इसके तहत कोशिश ये की जा रही है कि टेररिज्म की एक यूनिवर्सल डेफिनेशन स्थापित की जाए और साथ ही साथ आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले सभी तत्वों पे समान रूप से कार्रवाई की जा सके, इसके लिए भारत प्रयास कर रहा है। चलिए अब एक लास्ट ईयर का क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में से क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? कार्बेट, रणथंभौर, नागार्जुन सागर श्रीशैलम की सुंदरवन। तो इसका उत्तर है हमारा सी, नागार्जुन सागर श्रीशैलम।
सुंदरवन में जो tiger habitat, critical tiger habitat है, वह लगभग 1700 वर्ग मीटर का है। वहीं दूसरी ओर नागार्जुन सागर श्रीशैलम में यह जो टाइगर हैबिटाट है वो लगभग 3721 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि सुंदरवन का जो है इसकी तुलना में कम है, जहाँ पे लगभग 1700 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र ही विद्यमान है। वहीं दूसरी ओर नागार्जुन सागर में इससे अधिक है। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा हमारा सी। बाकी इन दोनों की तुलना में जो दोनों क्षेत्र हैं वो कहीं अधिक छोटे हैं। इसका मतलब हुआ कि अगर नागार्जुन सागर सैलन में ज़्यादा है तो निश्चित रूप से वो इन दोनों से भी बड़ा होगा। क्रिटिकल टाइगर हैबिटाट बाघ अभ्यारण्य के प्रमुख क्षेत्र होते हैं। वो एक कोर ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा बाघ पाए जा सकते हैं। यह वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत वैज्ञानिक प्रमाणों के आधार पर पहचाना गया क्षेत्र होता है, जिसे बाघ संरक्षण उद्देश्य के रूप में ऐसे क्षेत्र के रूप में मान्य दी, मान्यता दी जाती है जो अनुल्लंघनीय है और जहाँ पे जो है कोशिशें की जानी चाहिए कि कम से कम लोग जाएं। हालांकि वर्तमान में ये प्रयास किया जा रहा है कि जो अनुसूचित जनजाति के लोग हैं, पारंपरिक वनवासी लोग हैं, उनके अधिकारों पे भी नकारात्मक प्रभाव ना पड़े। इसकी जो अधिसूचना है वह राज्य सरकार द्वारा एक विशेषज्ञ समिति के परामर्श से की जाती है। चलिए अब कुछ मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में तेंदुओं की बेहतर जनगणना सुनिश्चित करने के लिए कुछ चुनिंदा स्थलों और निगरानी क्षेत्रों में तेंदुओं की संख्या का आकलन, जहां वे अधिक विद्यमान हैं, एक बेहतर अवलोकन सुनिश्चित करेगा। चर्चा करें। 250 शब्द, 15 अंक। दूसरा क्वेश्चन है, विशेष विवाह अधिनियम अंतर धार्मिक जोड़ों की रक्षा करने में विफल रहा है क्योंकि यह कई कारणों से उस सफलता को प्राप्त नहीं कर पाया है जिसके लिए यह उद्देशित था। चर्चा करें। 250 शब्द, 15 अंक। तो आज की परिचर्चा के आधार पर आप इन दोनों प्रश्नों को लिखने का प्रयास कर सकते हैं। BYJU'S Govt Exams Prep के आज के इस अंक में हमने प्रयास किया कि हम आपके समक्ष अधिक से अधिक फैक्ट्स और संकल्पनाओं को प्रस्तुत करें। यदि आपको हमारे इनिशिएटिव पसंद आ रहे हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद। Happy new year to all. Thank you.